गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज है 27 जनवरी और आज के बनने वाले Haryana Current Affairs के क्वेश्चंस इस वीडियो में हम रिवीजन करने जा रहे हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे Haryana Current Affairs के क्वेश्चनों को Pdf के रूप में पढ़ना चाहते हैं तो उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहां पर जाकर इन्हें डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए आज की वीडियो।
There.
तो पहला प्रश्न है, Haryana से कुरुक्षेत्र जिले के किस Professor को केंद्र सरकार की तरफ से पद्मश्री पुरस्कार के लिए चुना गया है?
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो ये चुना गया है प्रोफेसर जय भगवान गोयल को। आप फोटो में इन्हें देख सकते हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास को नवीन दिशा देने पर कुरुक्षेत्र निवासी और कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय से सेवानिवृत्त प्रोफेसर डॉक्टर जय भगवान गोयल को केंद्र सरकार की तरफ से पद्मश्री पुरस्कार के लिए चुना गया है। वे मूल रूप से छछरौली यमुनानगर के रहने वाले हैं, लेकिन अब कुरुक्षेत्र सेक्टर 13 में पत्नी पुष्पा गोयल के साथ रहते हैं। दोनों पति पत्नी कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय से सेवानिवृत्त हुए हैं। डॉक्टर गोयल केयू हिंदी विभाग में डीन समेत कई पदों पर रहने के बाद सेवानिवृत्त हुए हैं। इसके बाद है, हाल ही में हरियाणा के किस पहलवान को पद्मश्री पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो ये चुना गया है वीरेंद्र सिंह को। आप फोटो में इन्हें देख सकते हैं। वीरेंद्र सिंह देश के ऐसे पहले पैरा एथलीट हैं जो 4 बार ओलंपिक्स में हिस्सा ले चुके हैं और 3 बार के वर्ल्ड चैंपियन भी रहे हैं। वीरेंद्र सिंह गूंगा पहलवान के नाम से देश भर में मशहूर हैं। उन्हें अब फरवरी माह में पद्मश्री मिलने जा रहा है। वीरेंद्र सिंह झज्जर के सासरोली गांव के रहने वाले हैं। मूक और बधिर होने के बावजूद उन्होंने कभी भी इस कमी को अपने सपनों की उड़ान के आड़े नहीं आने दिया। इसके बाद है, हरियाणा पुलिस के कितने अधिकारियों को विशिष्ट सेवाओं के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया जाना था? तो ये किया जाना था 2 पुलिस अधिकारियों को। गणतंत्र दिवस के अवसर पर हरियाणा पुलिस के 2 अधिकारियों को विशिष्ट सेवाओं के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया जाना था। अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक व नवदीप सिंह विर्क और रोहतक रेंज के एडीजीपी संदीप खिरवार को विशिष्ट सेवाओं के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया जा चुका है। इसके बाद है, हरियाणा पुलिस के कितने अधिकारियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया जाना था? तो ये सम्मानित किया जाना था 12 पुलिस अधिकारियों को। 12 पुलिस अधिकारियों को सराहनीय सेवाओं के लिए पुलिस पदक से 26 जनवरी को अलंकृत किया जाना था। तो ये 12 कौन है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए 6 यहाँ पर दिए हुए हैं, आप वीडियो को पॉज करके इनके बारे में भी पढ़ सकते हैं। बाकी जो 6 हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले के सोनू अहलावत को वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा जींद के सोनू अहलावत को।
देश की सीमा की रक्षा के लिए जम्मू कश्मीर में भारत पाकिस्तान बॉर्डर पर तैनात सीआरपीएफ के जवान सोनू के नाम से आतंकी भी खौफ खाते हैं। अब वह, अब तक वह मुठभेड़ में अट्ठावन आतंकवादियों को ढेर कर चुके हैं। उनकी बहादुरी के लिए इस बार गणतंत्र दिवस पर राष्ट्रपति वीरता पुरस्कार से उन्हें सम्मानित किया जाना था। सोनू अहलावत अब तक आतंकवादियों के खिलाफ 22 ऑपरेशनों में शामिल रहे हैं। उनको राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा यह पुरस्कार दिया जाना था। इसके बाद है हरियाणा सरकार के द्वारा खरीफ सीजन 2020 की फसलों की खरीद पर कितनी राशि दी गई है? तो इसका उत्तर जानने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे पर ऑल नोटिफिकेशन जरूर क्लिक कीजिए ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो है वो आपको मिल सके सबसे पहले। तो इसका आंसर है सत्रह हज़ार करोड़। हरियाणा सरकार के द्वारा खरीफ सीजन 2020 की फसलों की खरीद पर 9.5 लाख से अधिक किसानों के खातों में लगभग सत्रह हज़ार करोड़ की राशि डाली गई है। इसके बाद है हरियाणा के किस जिले की नेहा को वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप के लिए पोलैंड का टिकट मिला है? तो ये मिला है झज्जर की नेहा को। तो यहाँ पर झज्जर का जिक्र हो रहा है। झज्जर के दो मुख्य शहर हैं, बहादुरगढ़ और बेरी। बहादुरगढ़ की स्थापना राठी जाटों ने की थी। पहले बहादुरगढ़ को सराफाबाद के नाम से भी जाना जाता था। बेरी इसका दूसरा मुख्य शहर है। यहाँ भीमेश्वरी देवी का प्रसिद्ध मंदिर भी स्थित है। इस मंदिर में पूजा करने के लिए देश विदेश से पर्यटक प्रतिवर्ष यहाँ पर आते हैं। इसके बाद है हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने पानीपत की बजाय किस जिले में राष्ट्रीय ध्वज फहराया? तो ये फहराया है पंचकुला के अंदर। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल का गणतंत्र दिवस समारोह पर पानीपत में झंडा फहराने का कार्यक्रम रद्द हो गया था। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पंचकुला में आयोजित गणतंत्र दिवस समारोह में राष्ट्रीय ध्वज फहराया और परेड की सलामी ली। राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य ने चंडीगढ़ में राजभवन के अंदर तिरंगा फहराया। सभी जिलों में गणतंत्र दिवस समारोह के आयोजन हुए हैं, लेकिन इनमें लोगों की अधिक भीड़ नहीं रही है। कोरोना संकट और किसानों के आंदोलन के कारण जिलों में समारोह के कार्यक्रम में फेरबदल किया गया है। तो यहाँ पर पंचकुला का जिक्र हो रहा है। पंचकुला में पालतू पशु चिकित्सा केंद्र भी स्थित है। इसके अलावा यहाँ पर गिर प्रजनन केंद्र, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में हुई थी, और गिद्ध प्रजनन केंद्र, जिसकी स्थापना सन 2006 के अंदर हुई थी, ये भी स्थित है। पंचकुला में योग व प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र भी स्थित हैं। प्रसिद्ध टिक्करताल झील भी पंचकुला में ही स्थित है। इसके बाद है विज्ञापनों के लिए ईआरपी सॉफ्टवेयर बनाने वाला हरियाणा देश का कौन सा राज्य बना है? तो ये बना है पहला राज्य।
हरियाणा में मीडिया हाउसेज को जारी सरकारी विज्ञापन के जारी होने से भुगतान तक की प्रक्रिया अब ऑनलाइन हो जाएगी। अब 30 दिनों में बिल भुगतान भी हो सकेगा। सीएम मनोहर लाल ने ईआरपी सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है। ऐसा करने वाला हरियाणा देश का पहला राज्य बन गया है। इसके बाद है हरियाणा के किस जिले में जियोग्राफिक इंफॉर्मेटिक सिस्टम लैब स्थापित की जाएगी? तो ये की जाएगी फरीदाबाद के अंदर। फरीदाबाद स्मार्ट सिटी लिमिटेड के ऑफिस में ही नगर निगम जियोग्राफिक इंफॉर्मेटिक्स सिस्टम लैब स्थापित करने जा रहा है। इससे निगम को इस बात की जानकारी आसानी से उपलब्ध होगी कि उसकी कितनी ज़मीन कहाँ कहाँ खाली है और किस ज़मीन पर अवैध कब्जा किया हुआ है। जीआईएस लैब स्थापित होने के बाद निगम अफसरों को ज़मीन के बारे में किसी कर्मचारी से जानकारी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अधिकारी एक क्लिक पर निगम सीमा क्षेत्र के अंदर उसकी कितनी संपत्ति है और उसमें से किस संपत्ति पर क्या-क्या स्थापित है सब जान सकेंगे। जीआईएस लैब बनने के बाद पूरे शहर का संपत्ति का डाटा ऑनलाइन फीड किया जा सकेगा। इस काम में नगर निगम हरसेक्स की मदद ली जा रही है। पड़ोसी जिला गुड़गांव में इसकी शुरुआत पहले ही हो चुकी है। तो यहाँ पर हमारे Haryana Current Affairs के क्वेश्चंस खत्म होते हैं। अब जल्दी से हम अपना रिवीजन टेस्ट भी लगा लेते हैं। तो पहला प्रश्न है, हरियाणा से कुरुक्षेत्र जिले के किस प्रोफेसर को केंद्र सरकार की तरफ से पद्मश्री पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो ये चुना गया है प्रोफेसर जय भगवान गोयल को। हाल ही में हरियाणा के किस पहलवान को पद्मश्री पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो ये चुना गया है वीरेंद्र सिंह को। हरियाणा पुलिस के कितने अधिकारियों को विशिष्ट सेवाओं के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया जाना था? तो ये किया जाना था दो पुलिस अधिकारियों को। हरियाणा पुलिस ने कितने अधिकारियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया जाना था? तो ये हैं बारह पुलिस अधिकारियों को। हरियाणा के किस जिले के सोनू अहलावत को वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा जींद जिले के सोनू अहलावत को। हरियाणा सरकार के द्वारा खरीफ सीजन 2020 की फसलों की खरीद पर कितनी राशि दी गई है? तो ये दी गई है सत्रह हजार करोड़ रुपए। हरियाणा के किस जिले की नेहा को वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप के लिए पोलैंड का टिकट मिला है? तो ये मिला है झज्जर की रहने वाली नेहा को। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने पानीपत के बजाय किस जिले में राष्ट्रीय ध्वज फहराया है? तो ये फहराया है पंचकुला में। विज्ञापनों के लिए ईआरपी सॉफ्टवेयर बनाने वाला हरियाणा देश का कौन सा राज्य बना है? तो ये बना है पहला राज्य। हरियाणा के किस जिले में जियोग्राफिक्स इंफॉर्मेटिक्स सिस्टम्स लैब स्थापित की जाएगी?
तो ये की जाएगी फरीदाबाद में। तो चलिए यहाँ पर हमारा रिवीजन टेस्ट भी खत्म होता है। अब हम कल के प्रश्न का आंसर जान लेते हैं। कल हमने आपसे पूछा था कि अंबाला के किस गांव में प्रदेश का पहला गवर्नमेंट होम्योपैथिक्स मेडिकल कॉलेज व अस्पताल बनाया जाएगा। तो इसका राइट आंसर है ये चंदपुरा में बनाया जाएगा।
Subscribe to my channel.
प्रदेश का पहला गवर्नमेंट होम्योपैथिक्स मेडिकल कॉलेज और अस्पताल अंबाला के गांव चंदपुरा में सैंतीस करोड़ की लागत से बनाया जाएगा।
And also press this bell icon.
नगर परिषद अंबाला कैंट ने आयुष विभाग को सात एकड़ के करीब जमीन ट्रांसफर कर दी है। गांव चंदपुरा में इसे बनाने की योजना है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं आज का प्रश्न। प्रदेश में सात सामुदायिक रेडियो स्टेशन को शुरू करने वाला पहला विश्वविद्यालय कौन सा बना है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, कुरुक्षेत्र, एमडीयू, एचएयू या फिर सीएचएलडीयू। आपको राइट ऑप्शन हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल बने हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए कल मिलेंगे ऐसी ही एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।